दिपावली वं छट पुजा के अफसर पर यात्रों की सुविधा के लिए कई पुजा स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है। नई दिल्ली आनन्द बिहार से बिहार के लिए 7 जोड़ी अत्रिक्त पूजा स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा इसके साथ ही एक जोड़ी सुपधा स्पेशल ट्रेन गया सासाराम कोजर्मा के रास्ते धोपनेश्वर और आनन्द बिहार के बीच चलाई नई दिल्ली पतना नई दिल्ली पूजा स्पेशल ट्रेन 25 अक्टूबर को नई दिल्ली से खुलेगी जबकि ये ट्रेन पतना जंसन से 26 अक्टूबर को चलेगी नई दिल्ली पतना नई दिल्ली वाया वारन सी लखनव पूजा स्पेशल ट्रेन नई दिल्ली से 26 अक्टूबर को तथा पतना जंगसन से 27 अक्टूबर को चलेगी इसके साथ ही रेल्वे की तरफ से नई दिल्ली दर्भंगा नई दिल्ली वाया लखनव गोरकपूर हाजीपूर समस्तिपूर नई ट्रेन दिल्ली से 25 एवं 29 सक्टूबर को तथा दर्भंगा से 26 एवं 30 सक्टूबर को चलेगी नई दिल्ली दर्भंगा नई दिल्ली वाया लखनव गोरकपूर नरकटिया गंच मुझापरपूर नई दिल्ली से 23 एवं 31 सक्टूबर को चलेगी जबकि दर्भंगा से 24 एवं 29 सक्टूबर को ये ट्रेन बापस लोटेगी नई दिल्ली सहरसा नई दिल्ली वाया लखनव गोरकपूर हाजिपूर वरोनी सिम्री बक्तियारपूर नई दिल्ली से 24, 27 एवं 29 एवं 29 को चलेगी खास बात ये के दिपावली एवं छट के मौके पर घर आने वालों की लंबी कतार लगी है दिपावली के पहले से ही दिल्ली, मुंबई, पुने, बैंगलूरू, चंडिगर, हैदुराबाद, अम्रिसर, अंबाला, लखनव, कूलकापा, गोहाटी, विसाकापत्नम, भूमन इश्वर एहमदाबाद सूरत आदे शहरों से यातिरों कामा शुरू हो गया है इस कारण लंबी दूरी की तमान ट्रेने हाउसफुल हो गई है नई दिल्ली से आने वाली संपूर्ण करांते एक्सप्रेस के साथ ही अन्डी ट्रेनों में रिदेग्रेट का बोर्ड लगा है इन ट्रेनों में प्रतिछा सूची का टिकेट भी मिलना मुश्किल हो गया है दिली से आने वाली संपूर्ण कांते एक्सप्रेस सरंजीबी एक्सप्रेस मगद एक्सप्रेस राजधानी एक्सप्रेस गवहाती राजधानी पुर्वा एक्सप्रेस विक्रमशला एक्सप्रे पुने एक्सप्रेस से पार्टली पुत्र LTT एक्सप्रेस, राजेदर नगर कूडला एक्सप्रेस, डानापूर सिकंदराबाद एक्सप्रेस, पुर्वा एक्सप्रेस, अकाल तक्त एक्सप्रेस जैसी तमाम ट्रेनें हाउसफुल चल रही हैं, जिसकी वज़ा से लोगों पर